नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कल हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं हमारे मिड कैप और BANKEX का जो एक्सपायरी होगा, चार्ट और ऑप्शन डेटा के हिसाब से हमें कैसे ट्रेड करना चाहिए, कौन सी जगह पे हम सरप्राइज हो सकते हैं, वो हमें यहाँ पे देखना है। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो यहाँ पे पहले समझते हैं मिड कैप का। तो लास्ट में हमने क्या देखा था, एक अच्छा सा सेलिंग प्रेशर आया था। यहाँ पे 12,725 एक काफ़ी अच्छा सा रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो कई बार इसी लेवल से हमने रेजिस्टेंस देखने को मिला था, तो ये लेवल फर्स्ट आ गया। आज भी हमने यहाँ पे ट्वेल्व सेवेंटी फाइव लास्ट हमारा फ्राइडे को वहीं से रिजेक्शन लिया और हमने लो लगाया था फाइव सेवेंटी सेवन। तो ये जो हमारा कैंडल बना हुआ है वो एक यहाँ पे शूटिंग स्टार का कैंडल कह सकते हैं, पर ये टॉप में नहीं बना है, सेकंड यहाँ पे सेंटर में बना हुआ है। तो इस, इसका इतना इम्पोर्टेंस नहीं रहता है जितना यहाँ पे हाई पे बनता है। पर सेकंड यहाँ पे क्या है कि एक दोजी कैंडल बना हुआ है, तो ये आपके लिए पहले सपोर्ट का काम करेगा 560। सरप्राइज कब कर सकता है कि यहाँ पे आप वापस 660 के ऊपर सस्टेन करते हो। अगर आप 660 सस्टेन कर गए तो इस बार यहाँ तक ये वापस 800 तक जा सकता है, वो एक आपके लिए सरप्राइज होगा। और यहाँ पे ये जो भी कॉल शॉर्ट होगा 725 वाला, वो ट्रैप होगा, तो वहाँ पे एक अच्छा सा मूव मिल सकता है। तो कल के लिए ऊपर में ट्वेल्व सिक्स सिक्सटी ध्यान में रखना है और नीचे के लिए हमें 560। ये 100 पॉइंट नो ट्रेड जोन रहेगा। ऑप्शन सेलर हो तो यहाँ पे सिक्स हंड्रेड का आप कॉल और पुट दोनों शॉर्ट कर सकते हो जब तक आपका रेंज के अंदर रहता है। आपको एग्रेसिव गिरावट कब देखने को मिलेगी? जो अभी न्यूज़ चल रहा है हिंडनबर्ग का, वहाँ पे उसके बेस पे अगर हमने गैप डाउन ओपन हुआ तो यहाँ पे और स्टडी डिफरेंट तरीके से होगा। जैसे कि यहाँ पे हम समझे कि हमारा गैप डाउन ओपन होता है 480 के नीचे, तो ये 480 के नीचे क्या करेगा, एक पहले यहाँ पे पैनिक देगा 400 तक के लिए। अगर ये लेवल होल्ड नहीं किया तो यहाँ पे फर्दर एक क्विक मूव आएगा, नहीं तो इसी लेवल से ये बाउंस होके वापस 560 के आसपास यहाँ पे क्लोज कर सकता है। कंटिन्यूएशन कब हो सकता है, जब हम यहाँ पे लो के नीचे क्लोज करेंगे। लो के नीचे अगर क्लोज करते हैं तो ऐसा भी एक कैंडल बन सकता है, जैसे हमने यहाँ पे शुरुआत की तो यहाँ तक के लिए एक आपका कैंडल बन सकता है ये कल के लिए। तो इस हिसाब से हमें यहाँ पे ट्रेड करना है। सरप्राइज होगा तो ऊपर की साइड होगा, नहीं तो अगर फ्लैट ओपन होता है तो ये हमारा एक्सपेक्टेशन है, नीचे की साइड ट्रेड कर सकता है। आगे हम देखेंगे कौन से लेवल के नीचे शॉर्ट करना है। BANKEX यहाँ पे भी हमको ओपन इक्वल टू हाई के बराबर ही मिल रहा है, क्योंकि 747 के आसपास था। तो हमें यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या है कि प्रीवियसली ये जो सपोर्ट था वो अभी रेजिस्टेंस बन चुका है। यहाँ पे शॉर्ट के लिए क्या है कि आपके लिए यहाँ पे बहुत दूर है, जैसे कि 170 है। कोई भी रीजन से अगर 170 के आसपास खुलता है तो क्या होगा, आइडियल होगा कि हम यहाँ पे कंसोलिडेशन करके फिर गिरावट देते हैं तो हम नीचे जाते हैं 600 तक के लिए हमारे लिए रास्ता खुल जाता है। तो ये 600 पॉइंट मिलेगा तब आपको यहाँ पे एक अच्छा सा आ, देखने को मिलेगा ट्रेड। नहीं तो ये क्या हो सकता है, यहाँ पे इसी लेवल पे खुल के दो जी कैंडल बना के हम यहाँ पे ही क्लोज हो जाएंगे, जो होगा हमारा लेवल 57 200 के आसपास, सॉरी 300 के आसपास, तो हमारा कल का एक्सपायरी हो सकता है। सेम चीज़ हम कंफर्म करेंगे डेटा के हिसाब से। तो यहाँ पे मैं पहले मिड कैप ले लेता हूँ। तो मिड कैप का डेटा 12,600 जो अभी डिस्कस किया कि अगर आप फ्लैट ओपन होता है तो दोनों साइड का यहाँ पे शॉर्ट बनेगा। तो दोनों का प्रीमियम जो अभी बन रहा है 120 पॉइंट बन रहा है, तो नीचे में 480, ऊपर में 720, तो 720 तो कंफर्म है हमारा रेजिस्टेंस 725। नीचे में हमारे पास 480 पे नहीं है सपोर्ट, हमारे पास जो सपोर्ट है वो 420 के आसपास है। तो मार्केट अगर गिरता है तो 420 तक का एक रास्ता खुल जाता है। तो यहाँ पे मॉनिटर क्या करोगे आप, ट्वेल्व फाइव सेवेंटी फाइव का ये जो पुट है अभी तीन lakh three lakh twenty three thousand है, यहाँ पे अनवाइंडिंग होता है तो आपको एक शॉर्ट मिलेगा। ऑन the other side ये जो अभी one lakh eighty two thousand यहाँ पे इंक्रीज होना चाहिए। एंड शॉर्ट कवरिंग के लिए हमें यहाँ पे जो ध्यान में रखना होगा 12,700 का कॉल, ये अगर फर्दर इंक्रीज होता है तो एक आपको अच्छा सा शॉर्ट कवरिंग ऊपर की साइड लेके जा सकता है। 12,800 हमारा टारगेट होगा, 75 पॉइंट हम मान के चल सकते हैं, क्योंकि इसी लेवल के आसपास सबसे ज़्यादा शॉर्ट है, तो ये शॉर्ट कवरिंग आपको 800 तक लेके जा सकता है। BANKEX का डेटा की बात करें तो BANKEX में जो डेटा है सपोर्ट है 56,500 जो हमने चार्ट में देखा, पर उससे पहले जो सपोर्ट बनता है 57,000 है। हमने जो अभी स्टडी किया उसमें था 57,200, तो उसमें कॉल साइड आपको देखना होगा जो अभी 18,000 है। अगर यहाँ पे कंटिन्यू इंक्रीज होता है, जैसे कि हमारा फ्राइडे भी यहाँ पे शॉर्ट हुआ है, तो अगर ये कंटिन्यू यहाँ पे इंक्रीज होता है तो पॉसिबिलिटी है कि हम यहाँ पे 57,200 के नीचे क्लोजिंग दे सकते हैं। शॉर्ट कवरिंग के लिए आपको यहाँ पे मॉनिटर करना होगा 57,800 का, यहाँ पे जो अभी बहुत ही कम है, पर अगर ये इंक्रीज होता है तो वो मिलेगा आपको, नहीं तो 57,300 के आसपास हमारा एक्सपायरी होने का चांस है अभी के हिसाब से। इसको हम यहाँ पे इंट्राडे में देख लेते हैं किससे ट्रेड करना है। तो अब यहाँ पे देखोगे तो आपको कंसोलिडेशन देखने को मिला था, उसके बाद में ब्रेकआउट। तो आपके लिए क्या हो गया, ये एक यहाँ पे आ, पहले रेजिस्टेंस था, अब ये सपोर्ट का काम कर रहा है। अब यहाँ पे इसी लेवल पे कंसोलिडेशन कर रहा है। समझो कि हम यहाँ पे फ्लैट ओपन होते हैं और जैसे ही ये लेवल को ब्रेक करेंगे तो आपको सेल के लिए ये बेस्ट रहेगा 564, यानी राउंड फिगर 560। इसके नीचे जाता है तो हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, तब आपका टारगेट 384 तक के लिए रास्ता खुल जाता है। तो यहाँ पे हम करेंगे, ये आपका फाइनल टारगेट रहेगा, उसके पहले आएगा सपोर्ट ये लेवल के आसपास जो है यहाँ पे ये पॉइंट। तो ये दो टारगेट के लिए आप नीचे ट्रेड कर सकते हो जब यहाँ से हम नीचे है यहाँ पे सस्टेन करते हैं। तो समझो हम, हम कोई भी रीज़न से, यानी जो अभी न्यूज़ चल रहा है उसकी वजह से हम गैप अप ओपन हो जाते हैं। तो गैप अप ओपन होने के बाद में आपको वेट करना पड़ेगा। अगर ये वापस इसी रेंज के अंदर चला जाता है, यहाँ पे समझो ओपन हुआ 675 और वापस यहाँ पे 628 के आसपास आ जाता है, तो फिर यहाँ पे क्या होगा कि फेल ब्रेकआउट का होगा, डबल टॉप बनेगा और यहाँ से कंटिन्यू नीचे जा सकता है। तो ये तीन सिनारियो रह सकता है। और यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन भी बना देना है आपका यहाँ से इस पॉइंट पे। जब तक ट्रेंड लाइन के ऊपर है शॉर्ट नहीं करना है। दो कंफर्मेशन मिलेगा यहाँ पे 560 एंड ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन, एक बेस्ट यहाँ पे शॉर्ट बन सकता है। तो ये आपका क्या होगा, इसी हिसाब से आएगा सपोर्ट लेने, यहाँ पे लेगा या तो ये यहाँ पे रिजेक्शन लेगा और फिर वहाँ से जो रिजेक्शन करेगा तब आपका टारगेट ये होना चाहिए 386। बेस्ट एग्जांपल है कल के लिए शॉर्ट के लिए। फिर आता है हमारा BANKEX. BANKEX में हमने पूरा एक रेक्टेंगल में ट्रेड किया हुआ है। हमारे पास जो सपोर्ट बनेगा वो पहला आएगा 400 के आसपास। तो हम यही सोच रहे हैं कि अगर समझो गैप डाउन ओपन होता है 160 के आसपास, होल्ड नहीं करते पर बाउंस करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दोनों के बीच में ही यहाँ पे ये फंस जाएगा। यानी समझो यहाँ पे इसके पास ये एक रेजिस्टेंस का हो जाएगा, ये एक सपोर्ट का काम करेगा, तो ये इसी लेवल के आसपास जाके फिर से यहाँ पे क्लोज कर सकता है। वो लेवल रहेगा आपका 300 के आसपास। तो ये हमारा सिनेरियो रहेगा कल के लिए एक्सपायरी के लिए। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलता है नए वीडियो में। Take care, bye bye.